अब इस लेक्चर में हम देखेंगे कि best practices to collect data, वो कौन-कौन सी प्रैक्टिसेस हैं जिनके थ्रू आप best data, accurate data, biasness free data या जिसमें बायस नहीं है वो उससे फ्री डेटा, एरर तकरीबन एरर फ्री डेटा कैसे कलेक्ट कर सकते हैं। मैं स्क्रीन आपके सामने शेयर करता हूँ and then we will start from number, बल्कि मैं यहाँ पे लिखता हूँ best practices. वो कौन-कौन सी best practices हैं टू कलेक्ट डेटा। ठीक है यार, आपके पास रॉ मटेरियल नहीं होगा तो आप आगे फैक्ट्री कैसे चलाएंगे, इस वजह से आपको best practices का पता होना चाहिए। ठीक है, नंबर वन है आपके पास, जो सभी को पता है, ज़्यादातर लोग जो हैं इस पर रिलाई नहीं करते, लेकिन आपको करना है, वो है क्लियरली डिफाइनिंग योर गोल्स। आपका जो गोल है या एम है वो क्लियरली डिफाइंड हो। ठीक है, क्लियरली डिफाइंड, यानी कि आप ये जो डेटा कलेक्ट कर रहे हैं इसका करना क्या है, एवं शुगर लगा रहे हैं या कुछ करना भी है। ठीक है, सो क्लियरली डिफाइन हो। अब अगर आपको पहले से पता होगा ना कि आपका गोल क्या है, मिसाल के तौर पे मेरा गोल है मैं एक ऐसी ऐप बनाऊंगा जिसके अंदर कोई भी मास्टर या पीएचडी स्टूडेंट अपना डेटा रखेंगे, वो ऑटोमेटिकली एनालाइज होकर फाइनल ग्राफ बन जाएंगे और उनकी इंटरप्रिटेशन भी हो जाएगी। तो मैं फिर कौन सा डेटा कलेक्ट करूंगा, पुराने थीसिस का, डिफरेंट किस्म के रिसर्च पेपर का, तो मुझे पता होगा मैंने किस साइड पे जाना है। तो इस वजह से आप पहले से अपने लिख के, लिख के, ये दिमाग में नहीं बस बनाना, राइट डाउन योर गोल्स इसको बोलते हैं। सो गोल्स या एम क्लियरली डिफाइन तो करने करने हैं, लेकिन राइट देम डाउन। ठीक है, सो उनको लिखना भी है, राइट देम डाउन। मैंने बोला write them down, not type them down. ठीक है, राइट देम डाउन, पहली चीज ये होगी। अब आपने अगला काम करना है, choose the right data collection, collection method. ठीक है जी, राइट data collection मेथड आपने चूज करना है। मिसाल के तौर पे आपको सर्वेस कंडक्ट करने ज़रूरी हैं या इंटरव्यू से आपका काम जो है वो बन जाएगा, इंटरव्यू से, या इसके अलावा आप डिफरेंट किस्म की ऑब्जर्वेशन या फोकस ग्रुप को आप चूज़ करना चाहते हैं, फोकस ग्रुप। मिसाल के तौर पे अगर मेरा टारगेट स्टूडेंट्स हैं तो मैं स्टूडेंट्स का ही सिर्फ सर्वे लूँगा ना, और इंटरव्यू भी उनका ही करूँगा और स्टूडेंट से ही पूछूंगा ना, सिर्फ स्टूडेंट से, वो भी जो अपना थीसिस लिख रहे हैं। तो अगर मुझे ये क्लियर होगा तो मेरे पास आगे पहले माइंड में होगा कि यार मैंने सिर्फ इनसे बात करनी है और किसी से नहीं करनी। सो पहला था जी आपका जो एम है वो क्लियरली डिफाइन हो, दूसरा choose the right data collection method. ठीक है, number three is, number three is ensure data accuracy and reliability. Ensure data accuracy and रिलायबिलिटी। आपने डेटा एक्यूरेसी एंड रिलायबिलिटी को इंश्योर करना है। कैसे? मैंने अब डेटा कलेक्ट करना है मास्टर स्टूडेंट से। मैं ये नहीं करूंगा कि अगर मेरा कोई कज़न पढ़ रहा है मैं डायरेक्टली उसी पे जाऊँ, यार डेटा बता दे मुझे ये, ठीक है, या उसी का इंटरव्यू ले लूँ, या वो लोग जो मुझे जानते हैं या मुझे मेरे जानने वालों को जानते हैं, a friend who knows me, a friend who knows a friend, ऐसा काम नहीं करना, मतलब लिंक नहीं निकालने। आपने इंश्योर करना है कि डेटा एक्यूरेट है और उनके पास जाना है जिनको ज़रूरत है, ठीक है, जिनको ज़रूरत है आपने उनके पास जाके इंटरव्यू कलेक्ट इंटरव्यू लेना है उनसे और उनसे पूछना है कि हाँ भाई आपको क्या वाकई ज़रूरत है, अगर ज़रूरत है तो क्या हम ये ऐप बनाएं तो आप परचेज करेंगे या नहीं करेंगे। So you need to be very careful about the data accuracy and reliability. एक तो ये चीज़ होगी। सेकंड, आपने ये भी करना है कि आपने कोई डमी डेटा यूज़ करके प्रॉपर एनालिसिस करके चेक करना है कि आपका जो मशीन लर्निंग मॉडल है विच इज़ एक्चुअली जो आपकी ऐप है वो फाइनली अगर आप डेटा डालें और वो आपको प्लॉट्स और इंटरप्रिटेशन लिख के दे दे ग्राफ्स की और थीसिस पे स्टैट लगा दे, तो क्या ये पॉसिबल है, क्या ये एक्यूरेटली हो रहा है, तो आप वो चेक भी करेंगे। तो डेटा एक्यूरेसी और रिलायबिलिटी को आपने इंश्योर करना है, ठीक है। इसके अलावा नंबर पाँच, नंबर चार के पाँच, चार, चार, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जब भी आप डेटा कलेक्ट करें इंश्योर करें कि आपने प्राइवेसी को मेंटेन किया है। मतलब ये नहीं है कि अगर किसी ने आपको इंटरव्यू दिया है, आप वो सर्वे में लिखा हुआ है कि ये बंदा हमसे थीसिस करवा रहा है, आप उसकी प्राइवेसी लीक कर दें, वो बेचारा निकल के बाहर हो जाए, ठीक है, समझ रहे हैं बात को। उसका प्रोफेसर कहेगा यार तुमने खुद क्यों नहीं स्टैट लगाई, तुमने ये ऐप क्यों यूज़ की है। जैसे चैट जीपीटी से आप पेपर लिखें और साथ में बता दें कि मैंने चैट जीपीटी से लिखा है, ये काम नहीं करते। इंश्योर प्राइवेसी, प्राइवेसी को रखें और एथिक्स को भी देखें, privacy of data and ethics भी चेक करें डेटा के। एथिक्स ये कहते हैं कि अगर आपको किसी ने अपना नाम बता दिया या पर्सनल इन्फॉर्मेशन दी है, आप उसको एनोनिमसली यूज़ कर लें अगर उनकी परमिशन है, अदरवाइज ना यूज़ करें। So there are many things related to that. Number five पे जाते हैं। Number five is plan for data storage. Plan करें कि डेटा स्टोर कहाँ पे करना है, स्टोर भी करना है और ऑर्गेनाइज कैसे करना है। आपने एक्सेल शीट बनानी है, एसक्यूएल डेटाबेस में लेके जाना है, या ओपन एयर इसको डेटाबेस के अंदर रख देना है कि जितना मर्जी चुक के ले जाए ओपन सोर्स में, ऐसा नहीं करना, ठीक है। और छठी चीज़, आपने जब डेटा कलेक्ट करना है, train your team, your team, अपनी टीम को ट्रेन करें कि जब डेटा कलेक्ट हो, जब सर्वेज हों, ऑब्जर्वेशंस हों, तो आप मास्टर हैं इस चीज़ के, ठीक है। और आपको पता होना चाहिए क्वेश्चन कैसे पूछना है। ये नहीं है कि अगले बंदे से क्वेश्चन पूछा और वो जवाब दे रहा है, बीच में टोक के कि जज साहब सॉरी मैं ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਕੱਟ रहा, ये काम नहीं करना, ठीक है। सो अगर क्वेश्चन उन्होंने पूछना है पहले let them complete, और उनकी कम्युनिकेशन की ट्रेनिंग आप करें अच्छे से कि आपने किस तरीके से रिस्पेक्टफुल वे के अंदर लोगों से क्वेश्चन पूछने हैं। मिसाल के तौर पे अगर किसी फीमेल का इंटरव्यू ले रहे हैं, ये नहीं है कि अगर उसने कोई अपना सेलफोन नंबर दे दिया तो बेचारी नू मैसेजेस कर करके तंग करी जाओ, सही है। So you need to know the ethics, और आपको टीम को पता होना चाहिए कि आपने कौन सी चीज़ जो है वो इंश्योर करनी है, प्राइवेसी कैसे मेंटेन करनी है, रिस्पेक्टेबल वे में कैसे रहना है, ठीक है। अपना data collection टीम को आप ट्रेन करेंगे। नंबर सेवन, पायलट टेस्ट करेंगे अपने डेटा पे। पायलट टेस्ट यानी कि थोड़ा सा डेटा निकाल के उस पर पायलट टेस्ट हो जाएगा। एंड नंबर एट इज सारे का सारा डॉक्यूमेंट करेंगे प्रोसेस को, document the process of data collection. ठीक हो गया जी। अब आपके पास ये आठ पॉइंट हैं, इन अगर इन आठ पॉइंट्स के ऊपर आप अपना डेटा कलेक्ट करते हैं, बिलीव मी आपका जो डेटा होगा वो बहुत ज़बरदस्त कलेक्ट होगा। मिसाल के तौर पे मैं दोबारा से बता देता हूँ, सबसे पहले आप अपना गोल डिफाइन करें, ठीक है। Number one, define your goal. Number two, choose the right data collection method. Number three is ensure the data accuracy and reliability. Number four is ensure privacy of data and data ethics. Number five, store the data in right place and right time. Train your team, उनको बताएं कि क्या करना है। पायलट टेस्ट करें पहले, फिर डॉक्यूमेंट भी करें सारे ऊपर वाले प्रोसीजर को। जब आप ये डॉक्यूमेंट करेंगे ना तो कम अज़ कम आप बता सकेंगे जब इस डेटा को पब्लिश करेंगे कि किसने कैसे कहाँ पे क्यों कौन कौन सी चीज़ों से डेटा कलेक्ट किया। इसका फ़ायदा ये होगा कि आपका ये प्राइमरी डेटा है, लेकिन आप काम कर रहे हैं लोगों के लिए, बिकॉज जितना भी रिसर्च का पैसा आता है वो टैक्स पेयर पैसा आता है, टैक्स पेयर्स पे करते हैं दुनिया के अंदर, पाकिस्तान के अंदर भी। अगर किसी को रिसर्च का या ऑब्जर्वेशंस का या ऐसे एक्सपेरिमेंट्स का पैसा मिला, उनके स्टेक होल्डर टैक्स पेयर्स होते हैं। अगर वो कोई कंपनी है तो वो आपके स्टेक होल्डर्स आपके बॉसेज हैं या इन्वेस्टर्स हैं। तो आपने क्या करना है, जिनका पैसा लग रहा है ये डेटा उनको बिलोंग करता है, और अगर वो टैक्स पेयर का पैसा तो हो सकता है फ्यूचर के अंदर आप इसे ओपन सोर्स या फ्री में अपलोड करें। तो इसी वजह से आपको सारा मेटा डेटा डेटा के साथ देना। मेटा डेटा क्या होता है, जितना भी डेटा आपने कलेक्ट किया, कैसे किया, कहाँ से किया, सैम्पलिंग टेक्निक कौन सी थी, सो ऑन एंड सो फोर्थ, जितने भी क्वेश्चन हैं वो आपने अपने माइंड में रख के आगे चलना है। And these are the eight best tools for the best practices in data collection. और ये सारे के सारा टूल जो है ये ऑलरेडी मैंने आर्टिकल की फॉर्म के अंदर लिख के रख दिया हुआ है। अगर किसी ने नोट्स नहीं बनाए, they can actually go there and look into the article. Just a minute, मैं भी आपके सामने शेयर करता हूँ स्क्रीन अपनी, और उसके ऊपर आपको ये मिल जाएगा।
यहाँ पे codanics डॉट कॉम पे आपने जाना है, ठीक है। मैंने तो इसको बुक मार्क किया, आप codanics dot com, C O D A N I C S, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दिया है। वहाँ पे आप जाएंगे, जाने के बाद आपको जब वेबसाइट ओपन हो जाएगी, ऊपर ही statistics के अंदर डे नाइन के अंदर best practices in data collection ये लिंक पड़ा हुआ है। आप इसको जाके जब ओपन करेंगे, इसके अंदर ये सारे के सारा चीज़ लिखी हुई है, best practices in data collection, ठीक है। तो ये सारे एट पॉइंट्स भी यहाँ पे हैं, क्यों डेटा कलेक्ट करना इंपॉर्टेंट है and how you can do that, ये सारी की सारी चीज़ें आप यहाँ से देख सकते हैं। और अगर आपको data collection में अभी भी कोई क्वेश्चन है, you can ask in the comment section. और अगर लाइक नहीं किया तो please like this video, it helps a lot.